के लिए हमें एक तो कुर्ती बनानी होती है और एक उसमें कांचली बनानी। तो कुर्ती और कांचली हम दो बनाते हैं तब हमारी राजपूती पोशाक वो कंप्लीट होती है। तो कुर्ती के लिए हमें तीरा, नाप में तीरा चाहिएगा, कुल लंबाई और सीना, ये तीन नाप तो हमारे कुर्ती के होंगे, और आस्तीन और मोरी ये हमारे कांचली का नाप होगा। तो कुल लंबाई मेरी है 24 इंच। ये हम घटा भी सकते हैं और बढ़ा भी सकते हैं, लंबाई के अनुसार इस कुर्ती की लंबाई है वो हम घटा और बढ़ा भी सकते हैं। और ये है हमारा सीना, सीना हम वही लेंगे, सीना जो जैसा कि हम ब्लाउज में लेते हैं वैसे ही हम कुर्ती में लेंगे। 1/4 भाग लेंगे और उसमें हम दबाव 1 इंच जोड़ेंगे। तो चलो हम कुर्ती बनाते हैं। तो उसके लिए मैंने ये कपड़ा है वो दो भागों में बिछाया है। जो मेरा ये कपड़ा है उसको मैंने दो भागों में बिछाया है। इसमें सबसे पहले मैं आगे वाला हिस्सा काटूंगी कुर्ती का और फिर हम उसको रख के पीछे वाला हिस्सा काट लेंगे। मैंने प्रिंट के हिसाब से इसको बिछा लिया है। कुल लंबाई हमारी 24 इंच थी, तो कुल लंबाई में हम कोई दबाव नहीं लेंगे, जितनी हमारी कुल लंबाई है हम उतना ही लेंगे लंबाई, उसमें कोई दबाव नहीं लेंगे। तो कुल लंबाई यहाँ से जो एक्स्ट्रा कपड़ा है उसको मैं हटा दूंगी। कुल लंबाई हमारी 24 इंच है तो हम 24 इंच ही लेंगे, उसमें दबाव बिल्कुल भी नहीं लेंगे, क्योंकि हम इसमें मूंगजी निकालते हैं तो वो जितना हमारा कपड़ा कम हो जाएगा वो हमारी मूंगजी में कवर हो जाएगा। अब हम लेंगे यहाँ पे हमारा तीरा। तीरा है वो 7.5 इंच है। राजपूती पोशाक बनाने के लिए जो हमारी कुर्ती होती है उसमें तीरा हम 7 या 7.5, 7.5 हम लास्ट लेंगे, इससे अधिक हम तीरा नहीं लेंगे। चाहे से लेडीज हेल्थी हो तो भी हम 7.5 लेंगे, और वीक लेडीज के लिए, पतली लेडीज के लिए हम तीरा 7 लेंगे। तो हमारा सीना है वो 36 इंच है, इसलिए मैं 7.5 तीरा ले रही हूँ। अगर सीना 30, 31, 32, 33, 34, 35 तक हो तो हम तीरा 7 ही लेंगे। मेरा सीना 36 है तो इसलिए मैं तीरा ले रही हूँ 7.5, इससे अधिक हम तीरा नहीं लेंगे। जितना ये तीरा है हम मोढ़े की लंबाई भी उतनी ही लेंगे। तो ये मोढ़े की लंबाई भी मैं 7.5 इंच ही ले रही हूँ।
सीना है वो हमारा 36 इंच है, तो 36 इंच का हम चौथा हिस्सा लेंगे। तो 36 इंच का चौथा हिस्सा होता है 9 इंच, 9 चौक 36, तो हमारा 36 का चौथा हिस्सा हमें प्राप्त हुआ है 9 इंच। और उसमें दबाव हम 1 इंच ही एक्स्ट्रा लेंगे, 9 + 1 तो हमारा सीना हो गया 10 इंच। राजपूती पोशाक में सीना है वो थोड़ा हम ब्लाउज से ढीला ढीला लेंगे, क्योंकि राजपूती पोशाक की जो कुर्ती है वो थोड़ी ढीली रहती है, तो इसमें दबाव की ज़्यादा हमें ज़रूरत नहीं होगी। 9 और 1 10 इंच। इसमें हम कमर का नाप नहीं लेते हैं, हमारी जो जितनी भी लंबाई है उस तक हम 10-10 इंच में निशान लगा लेंगे। और यहाँ पे हम 1 इंच की गोलाई ले लेंगे। तीरे की साइड से हम गला है वो 2.5 इंच लेंगे और गले की लंबाई है वो हम 9 इंच लेंगे। हम अगर हमारी जो कुर्ती है उसकी लंबाई अधिक है तो हम 9.5 भी ले सकते हैं, बट इससे ज़्यादा नहीं लेंगे। 9.5 से हमें अधिक नहीं लेनी है। और आप 9 भी ले सकते हो, अगर कुर्ती लंबी हो तो भी आप 9 ले लो, 9 बिल्कुल सही लंबाई आएगी, 9.5 थोड़ी अधिक हो जाती है। और इसकी गोलाई के लिए हम यहाँ पे 3.5 इंच पे एक निशान लगाएंगे। इसे में ये हो जाएगा कि हमें इतनी ही गोलाई लेनी है। ऐसे हम यहाँ पे ये दूरी है वो 3.5 इंच रखनी है हमें, ये दूरी है ना वो 3.5 इंच रखनी है। इससे हमें गोलाई का है वो आइडिया हो जाएगा। ऐसे ये हमारी जो कुर्ती है वो कम्प्लीटली तैयार है।
और जो हमारा ये इधर साइड में जो कपड़ा बचा हुआ था इसमें हम पीछे का हिस्सा काट लेंगे। तो पीछे के हिस्से को भी हम दो भागों में बिछा देंगे। और जो आगे वाला हिस्सा है वो हम इस पे रख लेंगे।
ये मैंने आगे वाला हिस्सा है ये इस पर रख दिया है। पीछे के हिस्से में कोई गला नहीं काटते हैं हम, तो हम ये गला तो रहने देंगे और यहाँ से कटिंग कर लेंगे इसकी, बिल्कुल ऐसे। पीछे की साइड हम गला बिल्कुल भी नहीं काटेंगे और इसकी हम ऐसे कटिंग कर लेंगे।
ये हमारी rajputi kurti की कटिंग है वो कम्प्लीटली कट चुकी है। हमारी कुर्ती में बस हम इतना ही कटेंगे, आगे और पीछे का हिस्सा काटेंगे और इसकी सिलाई के लिए हम मूंगजी काटेंगे, तो वो मूंगजी हम बाद में काटेंगे। ये मैंने कुर्ती की कटिंग कर ली है। अब हम कांचली की कटिंग करेंगे, तो इसको हम रख देंगे। नॉर्मली कुर्ती की कटिंग तो सभी कर लेते हैं, बट कांचली की कटिंग करने में थोड़ी प्रॉब्लम होती है। तो कांचली की कटिंग क्या है कि थोड़ी कटिंग तो बहुत सरल है, पर कटिंग कांचली में क्या क्या हमें काटना है वो नाम अक्सर याद नहीं रहते हैं। तो कांचली में हमें एक तो बाजू काटनी होती है हमारी, और बाजू काटने के बाद में कटोरी जिसकी आकृति ऐसी होगी, इसे तो बोलेंगे हम कटोरी। खपचा जो हमारा बिल्कुल आयताकार है, 4 फुट का कटेगा ऐसे, और एक हो जाएगी हमारी बाजू और एक आड़। तो आड़ की जो हम ये चौड़ाई है वो तो लेंगे 4 ले लेंगे, और अगर हेल्थ लेडी जो है उनकी हम 4.5 ले लेते हैं, यानी 4 और या फिर 4.5। ये तो हम आड़ की चौड़ाई ले लेंगे। और जो इसकी लंबाई है वो हम इस कटोरी का जो ये नीचे वाली गोलाई है इसके अनुसार हम ये ले लेंगे, क्योंकि हमारी जो कटोरी है वो इस पे ही लगेगी। और ये खपचा है, इसकी जो चौड़ाई है वो तो हम लेंगे 7.5 इंच, और इसकी जो लंबाई होगी वो ले लेंगे हम 10 इंच। और ये कटोरी है, ये इसकी जो लंबाई है वो हम 5, 5.5, 6, 6.5 इतनी ले सकते हैं। जो पतली लेडीज होती है उनके लिए, पतली लेडीज का मतलब है मेरा कि जिनका सीना 30 या इससे भी कम हो, 30, 31 या इससे भी कम हो तो हम 5 ले लेंगे। मीडियम के लिए हम 5.5 ले लेंगे। थोड़ी बहुत अगर हेल्थ लेडीज होगी तो उनके लिए हम 6 ले लेंगे, और जिनका सीना 40 से अबव है उनके लिए हम 6.5 ले लेंगे ये कटोरी की लंबाई। चलो हम काटते हैं।
सबसे पहले मैं बाजू काट रही हूँ और बाजू में मेरे प्रिंट है तो मैं प्रिंट के हिसाब से इसको रख रही हूँ। अगर कोई आपके बाजू में प्रिंट नहीं हो तो आपको जितना कपड़ा चाहिए आप उसी को 4 भागों में बिछाइए। बाजू की लंबाई है वो है मेरी 14 इंच, सॉरी 14.5 इंच है, 14 ही 14.5 इंच है। ये हम थोड़े नीचे के साइड लेंगे तो मैं यहाँ से लंबाई स्टार्ट कर रही हूँ मेरी बाजू की। ये हमारी आस्तीन की लंबाई हो गई है और इसकी जो चौड़ाई है वो हम 7.5 इंच लेंगे। 7.5, 7.5। हमारी जो ये बाजू है ये नॉर्मली जैसे हम ब्लाउज की बाजू काटते हैं वैसे नहीं कटती है, ये बिल्कुल सीधी बाजू कटती है। जितनी हमारी यहाँ से चौड़ाई होगी तो मोरी से भी हम मोरी की साइड से भी उतनी ही हम इसकी चौड़ाई लेंगे। ये चौड़ाई 7, इसकी हम जो चौड़ाई है वो 7 भी ले सकते हैं और 7.5 भी ले सकते हैं। इसे हम तीरे के अनुसार भी ले सकते हैं। मैंने तीरा लिया था 7.5 इंच, तो इसलिए मैंने बाजू का ये जो चौड़ाई है ये 7.5 ली है। अगर आप तीरा 7 ले रहे हो तो इसकी जो चौड़ाई है वो आप 7 ले सकते हो। और हम इसको काट लेंगे। ये तो हमारी मोरी है और मोरी से ऊपर की साइड हम दो हिस्से को उठाएंगे। कपड़े का जो दो हिस्सा है उसको उठा के हम ऐसे रख लेंगे, बिल्कुल ऐसे रख लेंगे। ये वाली जो दूरी है ये मैंने आधा इंच रखी है और हम इसको काट देंगे यहाँ से। इसको हम ऐसे काट देंगे और फिर ऐसे इसको रख देंगे। और जब हम कांचली में इसका यूज लेंगे तब मैं आपको बता दूंगी। हम इसमें कटोरी निकाल लेंगे और आड़ निकाल लेंगे।
कटोरी हम खुली वाली साइड से निकाल लेंगे ताकि हमारी जॉइंट वाली साइड हमारी आड़ है वो निकल के आ जाएगी। कटोरी की जो लंबाई है वो मैं 6 इंच ले रही हूँ, क्योंकि हमारा सीना है वो 36 इंच है, इसलिए मैं 6 ले रही हूँ। अगर 40 या 40 से अबव होता तो हम 6.5 ले लेते और इससे कम होता तो हम 5.5 ले लेते। तो मेरा जो कटोरी की जो मेरी लंबाई है वो है 6 इंच, बिल्कुल 6 इंच मेरी कम्प्लीटली आ रही है। और यहाँ से हम इसको राउंड में काटेंगे ऐसे 6 इंच इस कोने से हम फीते को ऐसे घुमाते रहेंगे ऐसे। ये हमारी कटोरी की कटिंग हो गई। अब हम काटेंगे आड़। तो हम आड़ कितनी काटेंगे इसके लिए हमें इसकी गोलाई है वो इसको नाप लो ऐसे 9.5 इंच आ रही है। तो एक कटोरी की 9.5 इंच आ रही है, तो दोनों की मिला के कितनी हो गई, 19 इंच हो गई। यानी हमारे आड़ की जो लंबाई होगी वो हमें 19 इंच लेनी है। ये डबल है हमारे, तो इसको हम सिंगल कर लेंगे ऐसे, और फिर जितनी हमें चाहिए उतनी हम इसके डबल रख लेंगे। राजपूती पोशाक जो है कांचली है, जहाँ पे हमें टुकड़ा मिले वहीं पे काट लेना चाहिए। इस ज़्यादा टुकड़ा वेस्टेज नहीं करना चाहिए इसमें, क्योंकि हमें मूंजी के लिए भी टुकड़ा निकालना होता है। हम एक्स्ट्रा एक्स्ट्रा ले रहे हैं इसकी। और इसकी जो चौड़ाई है वो मैं 4.5 इंच ले रही हूँ। अगर हम पतली लेडीज़ के लिए काटेंगे तो हम इसकी जो चौड़ाई है वो 4 इंच भी ले सकते हैं। ये हमारी जो कटोरी है वो इस पे जुड़ेगी ऐसे गोलाई में। तो ये हमारी आड़ कट के कंप्लीट हो गई है। अब हम काटेंगे खपचा। खपचा है वो हमारा पीछे का हिस्सा होता है, पीछे के हिस्से को कांचली में खपचा बोलते हैं। तो इसकी जो लंबाई है वो तो हम 10 ले लेंगे और इसकी जो चौड़ाई है वो हम 7.5 लेंगे।
खपचे की चौड़ाई है वो हम 7.5 इंच ले रहे हैं।
और इसकी लंबाई है वो हम 10 इंच ले रहे हैं। हेल्थी लेडीज हो चाहे वीक लेडीज हो, आप 10 ले लो, फिर जो बचेगा वो हम कपड़ा हटा देंगे। ऐसे ये जो हमारे 4 फुट का कटेगा। कांचली की कटिंग तो बहुत सिंपल है, बस हमें ये याद रखना है कि हम इसमें क्या क्या काटेंगे और उनको क्या कहते हैं। नाम याद रहेंगे तो काटने में थोड़ी आसानी रहेगी। ये है हमारे कांचली में, ये तो वो हो गया खपचा हमारा।
ये हमारी कांचली की कटिंग हो चुकी है। ये कटोरी और आड़, ये तो हमारे सामने का हिस्सा है वो होगा, और एक खपचा, ये खपचा हमारे यहाँ पे साइड में जुड़ेगा जो पीछे की साइड जाएगा। और ये हो गई हमारी बाजू जो कि हम इससे लगा लेंगे। तो हम ये 4 कटिंग है वो हमें कांचली में करनी होती है। अब हम कपड़े की सिलाई के लिए मूंजी का कपड़ा है वो काटेंगे। मूंजी के लिए हम पट्टियाँ काटेंगे और पट्टियों की जो चौड़ाई है वो तो मैं ले रही हूँ 3 इंच ले रही हूँ। अगर आपको छोटी रखनी है मूंजी तो आप 2.5 इंच भी ले सकते हैं। मैं इसकी 3 इंच ले रही हूँ। और हमें 5 मीटर की मूंजी निकालनी है तो ये पट्टियाँ हमें 5 मीटर तक की काटनी होगी और पट्टियाँ हमेशा हमें तिरछी काटनी होगी। मूंजी के लिए जब हम पट्टियाँ काटेंगे वो तिरछी काटेंगे, सीधी नहीं काटेंगे बिल्कुल भी। ये हमारी पट्टियाँ कंप्लीट मैंने काट ली है। 5 मीटर की हमें पट्टियाँ लेनी है, हमें 5 मीटर की पट्टियाँ लेनी है क्योंकि मूंजी से ही हम हमारी कुर्ती और कांचली इन दोनों की सिलाई करेंगे। चारों तरफ मूंजी लगेगी, इसलिए मूंजी हमें 5 मीटर तो कम से कम काटनी ही होगी, क्योंकि अगर हम इससे कम काट लेंगे तो फिर हमें वापस मूंजी बनानी पड़ेगी, इसलिए हमें 5 मीटर की तो मूंजी काटनी ही होगी। गूने के लिए मैंने ये गोल्डन कलर का कपड़ा लिया है इससे, और इसकी जो चौड़ाई है वो मैं ले रही हूँ 1 इंच या 1 इंच से थोड़ी आप कम भी ले सकते हो आप।
इसकी जो चौड़ाई है वो मैंने 1 इंच से भी कम ली है, आधा इंच भी हम रख सकते हैं पर वो ज़्यादा छोटी हो जाती है, तो इसलिए मैं इसकी 1 इंच से थोड़ी कम ले रही हूँ और आधा इंच से थोड़ी अधिक ले रही हूँ। और ये भी हमें 5 मीटर की ही काटनी है। ज़रूरी नहीं है कि आप इस गोल्डन कपड़ा ही इसके लिए यूज करो, अदर कपड़े की या सूती कॉटन कपड़े की भी हम गूने के रूप में काट सकते हैं। मुंगजी बनाने के लिए ये भी मैंने 5 मीटर की काटी है और हमारी ये वाले पट्टियाँ ये भी 5 मीटर की है, इनकी हम मुंगजी बना लेंगे। और कांचली में जो नीचे से किनौर की सिलाई करने के लिए मैंने ये 2 इंच चौड़ाई की पट्टियाँ काटी है। ये पट्टियाँ मैंने तीन पट्टियाँ काटी है, 2 पीछे की साइड आ जाएगी और एक हमारी कमर पे रहेगी। तो जो कमर पे रहेगी वो मैंने बड़ी पट्टी काटी है, लंबाई में बड़ी रखी है, और जो पीछे की साइड आएगी वो पट्टियाँ मैंने छोटी पट्टियाँ रखी है। ये पट्टियाँ हमें लास्ट में बचे हुए कपड़े में ही काटनी है। अगर हमारा कपड़ा नहीं बच रहा है तो हम अदर कपड़े से भी ले सकते हैं इन पट्टियों को। तो वीडियो हमारा बहुत लंबा हो रहा है, इसलिए हम इस सिलाई के लिए अगले वीडियो में मिलेंगे। तब तक दीजिए इजाज़त।